EV गाड़ी पर्चेस कर लिया है लेकिन आपको पता नहीं है कि EV गाड़ी को maintain कैसे करें क्योंकि ये normal petrol गाड़ी तरह काम नहीं करती है तो अलग तरीके से काम करती है इसको आपको maintain किस तरीके से करना चाहिए और कैसे आप अपनी गाड़ी की बैटरी से maximum mileage निकाल सकें कैसे हो तो आज इस वीडियो हम डिसकस करने वारे नवसका तो मैं हो भी कमसीख आप देख रहे हैं माई मोटर काड़ी यूटीब चैनल टेक रिलेटर वीडियो हम बनाते रहते हैं आज हम बना रहे हैं कि कैसे अपने electric vehicles को maintain करे और उनका ध्यान रखे तो चलिए शुरू करते है एंजन बे के बादे हम यह नममल इंजन बे नहीं होता है यह तो अलग तरीकी के रहे होता है इसमें कोई भी इंजन नहीं होता है होती ही हिसके नीचे मोटर होती है और बागी जो electrical components होते है वो यहां पर होते हैं तो सबसे पहले जो टिफ है आपको तो इंजन बे के अंदर पानी नहीं मरवाना है, जैसे आप देखेंगे, यहाँ पर देखें, तो इलेक्रिकल कॉंपोनेंट यहाँ आपको साफ दिखाई देता होगा, अगर आप यहाँ पर थोड़ा नीचे आगे देखेंगे, साइड में, तो यहाँ पर भी देखें, इलेक चार्जींग नेटोग में चार्जेर नहीं मिलते हैं, अपनी जब-भी कोई ट्रिब ब्लैन करने वाले हो तो चार्जर नेटोग को प्लैन करें चलें जिस रूट पे आप जाने वाले हैं, सबसे पलिप भी ब्ली आपा इसे कड़र आप को लगने वाला है, इसके लिक आपको fatigue नहीं होगा, इस सिर्फ स्ट्रेस नहीं होगा. अब एलेक्ट्रिक विगल्स के अंदर एक बहुत बड़ा फायदा होता है, कि आप एक constant speed पे continuously चल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर एक motor होते हैं, कोई भी gear shifting का पंगा नहीं होता, तो गारी थोड़ी slow भी होगी, तब भी आप इसको cruise control के उबर चला सकते हैं. Cruise control अगर आपकी गारी के अंदर है, तो बहुत बड़े चीज है, 60 से लेके 80 की speed के बीच में चली है, आपको maximum mileage गारी देने वाली है, जो कि आपके long travel या short travel के लिए बहुत बड़ी है, इससे जब गारी चढ़ाई चढ़ रही होगी, तो ज़्यादा power consume नहीं करने वाली है, और जब गारी डाउन जा रही होगी, तो maximum power जो है, वो generate कर सकती है, और दूसरा वादा यह है, ज़्यादा battery consume नहीं करेगी, ताकि आपको maximum range मिल सके, अब इंटरनेट की उपर आपने बहुत साइव वीडियो जो देखी हुए, जहाँ पर electric vehicles के अंदर आग लगा रही है, लेकि सबसे बड़ा reason यह होता है, electric vehicles के अंदर आग लगने का, दूसरी चीज़ जो है, आज के टाइम पर गाड़ी के लिए fire extinguisher bonnet में लगाने के लिए अलग से आते हैं, एक brand daddy's company है, वो अपने auto fire extinguisher बेचते हैं, उनको अपनी गाड़ी के यहाँ पर लगा के, आप अपनी गाड़ी को कुछ हद तक safe कर सकते हैं, आपकी गाड़ी में कभी बाइचांस आग लग जाते हैं, जो आपकी गलती नहीं है, तब भी आप गाड़ी से बचके निगल सकते हैं, अप गाड़ी को जब चार्ज कर रहे हैं, तो कोशिच कीजिए कि अपनी गाड़ी की चार्ज को 20 से लेके 80 परसंट के बीच में रखिए, 20 से कम मत जाने दीजिए और 80 से उपर मत जाने दीजिए, इससे होगा क्या, जब आप फोन भी चार्ज करते हैं, कमपनी के बुक में आता है कि आप 80 से ज़ादा मत चार्ज कीजिए, और 20 से कम मत जाने दीजिए, इससे आपकी बैटरी की हल्थ ज़ादा बेटर रहने वाली है, इलेक्ट्रिक वेहिकल्स गाड़ीों का भी टायर पंचर होता है, और सबसे बड़ी दिक्कत ही होती हमको पता ही नहीं होता है कि जैक कहां पर लगा है टायर चेंज करने के लिए, और इस गाड़ी के नीचे तो बैटरी पैक होता है, तो गलत जगह लगा दो कि आपकी जो फ्यूल सेल्स हैं, यानि कि जो बैटरी पैक हैं वो फट सकता है, तो सबसे बड़ी तरीका यह जानेगा, जैक कहां लगना है वो है गाड़ी के नीचे यह जो इंडिकेटर दिया हुआ है, तो इसके नीचे ही आपको एक जगह मिलेगी जहां पर आप जैक को लगा सकते हैं, पर एक कटाउट बनाया गया है, जिसमें आप जैक को लगा के अपनी गाड़ी को लिफ्ट कर सकते हैं, इससे बैटरी को भी को नुकसान नी होगा और अपकी गाड़ी उठ जाएगी बहुत ही सेफ तरीके से, अब जब भी आपनी गाड़ी को पार करते हैं, तो कोई चाया वाला एरियम पार कीजिए, यदि गारी जब ठंड़ी रहेगे न उसके बहुत बना रीजन है, क्योंकि गारी को ठंड़ा रखना बहुत ज़रूरी है, तो जब गाडी शेड के अंदर खड़ी रहेगी, छाया में खड़ी रहेगी, तो बैटरी पेक गर्म नहीं होगा, AC चले का नहीं, जिससे बैटरी कि अंदर नहीं होने वाले, तो आपका इफादा रहने वाले है, छाया में खड़ा रanking, आपका इंटियर भी ठंडा रहेगा, बैटरी पैक भी ठंडा रहेगा, और अगर आपकी गाड़ी के इंदर संरूफ है, तो सबसे बड़ा काम आप यह कर सकते हैं, कि संरूफ को बंद कर दीजिए, जिससे बहार की जो गर्मी है, वो अंदर नहीं आएगी, केबिन को गरम नह करना पड़ेगा, गैबिन को ठंडा करने के लिए, और उसके बाद आपको जो रिजनरेशन मोड से यहां पर दिये गए हैं, इनके साथ आप थोड़ा प्रैक्टीस कीजिए, कि कैसे आप इनको यूज करके, मैक्सिमम पावर जो है, जो जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि यही आ तो इससे होगा क्या, आपकी बैटरी मेनेजमेंट सिस्टम सारे सेल्स को बराबर चार्ज करेगा, तो इससे बैटरी सेल्स की एज बढ़ेगी, और आपकी गाड़ी लंबा चार्ज को होल्ड करने वाली है, तो यही थी आज की वीडियो, अगर आपको कोई भी डाउट है, इलेक्टरी वेहिकल्स को मेंटेन कैसे करना है, इलेक्टरी वेहिकल्स को सही कंडिशन में कैसे रखना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और कोई भी और क्वेरी है, तो इस इमेल एडरस पे आप हमें query send भी कर सकते हैं मिलते आपसे नेक्ट वीडियो में till then take care and bye bye और साथ में अगर आपको कोई और topic भी है जिसके उपर आप वीडियो चाहते हैं तो please comment box से जरूर बताना